ओम शांति। मुझे सवेरे से ही ख्याल आ रही थी, नाद नाद ध्वनि, इसका बहुत ज़्यादा महत्व है। अब क्योंकि हर ध्वनि से वाइब्रेशंस, तरंगें चारों ओर फैलती हैं और ये तरंगें भी निगेटिव तरंगों को नष्ट करती हैं। मैं आपको एक कहानी सुना दूं, ये हमारे भारतीय धर्म ग्रंथों में इनका वर्णन है। ओम की ध्वनि की तरंगें या शंख की ध्वनि की तरंगें या महामृत्युंजय मंत्र की तरंगें बहुत बड़ा काम करती हैं। महाभारत की प्रसिद्ध कहानी है कि जब जयद्रथ वध के लिए श्री कृष्ण अर्जुन को रथ पर बैठाकर उसकी ओर ले जा रहे थे, तो चलते चलते बहुत देर हो गई, घोड़े भी थक गए, तो एक तालाब के किनारे उन्होंने विश्राम किया। घोड़ों को थोड़ा मालिश जैसी की, पानी पिलाया, घास खिलाया। कौरव सेना को पता चल गया, कौरव सेना ने उनको घेर लिया। अर्जुन ने कहा, मैं दिव्य अस्त्र का प्रयोग करता हूँ। श्री कृष्ण ने कहा, नहीं रुको, आप बैठो, तैयारी कर लो। और श्री कृष्ण ने शंखनाद किया और शंखनाद करते ही सारी सेना ऐसे ठिठक कर खड़ी हो गई, वो ये भी नहीं समझ पाई कि क्या करना चाहिए। और श्री कृष्ण रथ को लेकर आगे निकल गए। बहुत देर में उनको एहसास हुआ कि श्री कृष्ण तो निकल गए हैं। तो अगर मेरी ये बात सरकारों तक पहुंच जाए और हमारे देश के सभी मंदिरों में रोज सवेरे छः बजे, शाम को सात बजे शंखनाद हो दस मिनट तक, महामृत्युंजय मंत्र का जाप हो दस मिनट तक और ओम की ध्वनि चले दस मिनट तक और इसका स्पीकर पर प्रसारण होता रहे धीमी आवाज़ में, बहुत तेज आवाज़ की ज़रूरत नहीं, ताकि चारों ओर ये तरंगे फैलने लगे। अगर हमारे मंदिरों में ये काम हो जाए और सरकार इसको उचित समझे और इजाज़त दे, तो ये भी इस वायरस को नष्ट करने में बहुत बड़ा काम करेंगी। तो मुझे पूर्ण विश्वास है। वो बात तो सरकारों की है, हमारे हाथ की नहीं है, लेकिन वाइब्रेशंस फैलाने का काम कल से ही, आज से ही हम सभी बड़ी तत्परता से करेंगे। Thank you very much. Om Shanti.